तो गाईज यह है All New Tata Nexon कंपनी ने इस गाड़ी के अंदर में जो फेसलिफ्ट किया है बहुत तगड़ा से किया है इसको कहते है असल में फेसलिफ्ट गाड़ी का एक्स्टीरियर भी कंपनी ने चेंज कर दिया और जो इंटीरियर है वो भी यहाँ पे चेंज है आप लोग को क्या क्या चीज मिल जाती है अगर आप टाटा की कोई भी गाड़ी पर्चेश करना चाहते तो डिलर्शीप का दिजल इंजन के अंदर में ऊट्मेंक ट्राण्समिस्जन आएगा हो आपका एएफ्याल आयगा और जो पैट्रोल इंजन के अंदर में आफ已經न के अपका जो ऑट्रांसमिसीन आएगा वो डि alreadyraine जैसे नहीं कि इसे अंदर में टर्बो चार्ज वाड़ा इंजन है ऐसे नहीं है डी सीटी ट्रांस्मिशन के अंदर भी आप लोग क्या 1.2 लिटर का वही थ्री स्लेंडर वाड़ा इंजन मिलता है और जैसे इस गाड़ी का बेस वीरिंट है ना वहापे आप लोग को पैट्र लेवल वाली मिल जाती है लोग अनलोग फोलो मी हैड्लाम के लिए स्विच मिल जाते है बट जो दूसरी की है वो यहाँ पर सच में बहुत ज़्याद अच्छा लगेगा जो ग्रे कलर लेना चाते है वह इस कलर को बिल्गूल पर्चेज कर सकते हैं ऊपर से ब्लैक टीटमेंट के साथ में कलर तो चार चांज लगा रहे हैं इस गाड़ी के अंदर में आप लोग को LED इंडिगेटर्स मिल जाते हैं जो कि गाड़ी से आप ओफ रोड भी करोगे तो कई भी बे जिजग इस गाड़ी के अंदर में जा सकते हो और वियम यहां पर दे रखे हैं प्यानो ब्लैक फिनिश के इंक्यूपर में LED में इंडिगेटर्स मिल जाते हैं यह फोल्ड और फोल्ड तो आप लोग को मैनुएली करने प प्लास्टिक की रूफ रेल्स यहां पर मिल जाती है और शार्क फिन का एंटिना मिल जाता है जो कि प्यानो ब्लैक फिनिश के अंदर में आता है यह गाड़ी आपकी 44 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी के साथ में आती है और जैसे देखो कि नहीं यहां पर रफ क्लैडि रहे ना वो तो बिल्कुल सेम मिलता है टोपएंड वेरिंट जितना पर डफ्रेंस क्या है जैसे चो टैयर चोडाई है यहां पर निच्वाले वेरिंट के है 195 है पर जो इसको टोप वेरिंट था महां पर क्या था 215 टैयर की चोड़ाई गाड़ी के अंदर में मिलती थी बा और जो rear face ही है वो इस गाड़ी का काफी बढ़िया सा है यहाँ पे change किया गया है पिछे की तरफ में कोई आपको defogger wiper नहीं मिलेगा LED tail lights जो हैं गाड़ी के अंदर में मिल जाती है टोप end में क्या है यह connecting वाली आ जाती है spoiler मिल जाता है बट जो यह finish यहाँ पे दी हुई है यह आपको rough black finish ही गाड़ी के अंदर में मिलेगी दो parking sensor भी इस गाड़ी के अंदर मिल जाता है बट जो camera है वो इस वाले variant के अंदर में नहीं मिलेगा पिछे की तरफ में reflector मिल जाता है जो इस गाड़ी की fuel lead है यह ऐसे बाहर से दवाने से open नहीं होती है आपका petrol हो चे diesel हो दोनों के अंदर में बिल्कुल सेम ही capacity मिलती है tailgate को open करने के लिए यहाँ पर कोई magnetic switch नहीं दिया हुआ है तो साहिद इसी सी होगा इसका tailgate open इससे होता है जो इसकी follow me headlamp है इसको आप long press कर रखोगे तो जो गाड़ी का tailgate है यही से open हो जाएगा 382 liter का इस गाड़ी के अंदर में आप लोग को जो है boot space मिल जाता है बाई boot space के मामले में तो मेरे को ठीक लगी बट इस वाले variant के अंदर में कोई आपको partial train नहीं मिलती है और boot lamp भी जो है इस वाले variant के अंदर में नहीं मिलता है spare wheel की placement यह निचिक तरफ में दे रखे है 195, 60, or 16 का बिल्कुल सेम ही tire section आप लोग को इस वाले variant के अंदर में मिलता है LED lights दे रखे है बड़ बड़ी है अपने गाड़ी के interior से में दिखाता हूँ कि क्या-क्या चिज़े जो है आप लोग गाड़ी के अंदर मिल जाती है height adjustable seat आप लोग को इस वाले variant के अंदर नहीं मिलती है और fabric की ही seat अपोल्स्टरी यहाँ पे आती है dead petal मतलब बिल्कुल थोड़ा सा ही उठा हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है अपना interior से में दिखाता हूँ बाई यह all the way back है जो काड़ी का steering wheel है यह बहुत ज्यादा तकड़ा सा यहाँ पे हो चुका है two spoke steering wheel है और जो टाटा का logo है यह glow करता है अब इदा को phone में थोड़ा से tip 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 से करता हो दिख रहे है इस वज़े से पता नहीं चल रहा है सिंगल इस वाड़े variant के अंदर मिलते हैं यहाँ पर आपको सारे music system के control मिल जाते हैं और इस साइड मिड है ना उससे related गाड़ी के अंदर में control मिल जाते हैं जो इसका इसके अंदर में और touchscreen display गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं मतलब सेकेंड बेस वीरिंट में touchscreen display जो प्राणी वाली दिस्प्ले वही वाली मिलते हैं और speakers की quality ग्लाज वाली मिल जाते हैं जो प्राणी नेक्सों आती दिना उसके अंदर में क्या था जो fit and finish होती थी इतनी बढ़ आसा हो गया बट यह मैला नहीं हो इस पैटरन ही इसी तरीके का दिया हुआ है ओ भाई साब यह ओटमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है मैनुल वाल है देखो बिल्कूल भी नहीं पता चल रहा है यह मैनुल वाला जैसे देखो आवा कमझे तेज करूं यह पर शो करता है सब्सक्राइब का शोक किट है यूएसबी के लिए मिल जाएगा मोड्स मिल जाता है सिट्टी एको एंड स्पोर्ट्स मोड्स आर्म रेश्ट जो है इस वाले वेरिंट में आप लोगको नहीं मिलेगा आई एर्व्यम के मैनुल डेनाइट वाले मिल जाते है और रीडिंग गाड़ी में लेडी वाली मिलती है संरूफ के लिए वह यहीं बटन से रखें ओपनिंग तो उतनी होती जितनी वाई पुराणी वाली नेक्शन के अंदर में ओती थी और जो रूफ है यहां पर आप लोगको ओल्डेक लर के अंदर में नहीं मिलती है ग्लोव बोक्स अच् प्रटी विजबिल्टी में नहीं आएगी साइड विंडो से बात की जाए तो यहां से हलका से नीचे बैठाओं पर विजबिल्टी कोई दिक्कत निया है और जो वार वियम है इनके अंदर से भी बिल्कूल बढ़ियासा विव यहां पे आ जाता है तो गाड़ी को चलाने म के अंदर में मिल जाती हैं और जो auto wiper है वो भी आप लोग को इस S-variant के अंदर में मिल जाते है और जो steering wheel है सिरफ tilt adjustment के साथ में आता है Telescopic जो है यह steering wheel आप लोगों को नहीं मिलेगा अब second road दिखाता और इस गाड़ी के बारे में एक ही चीज बहुत अच्छी है जो इसकी सेकंड रोग सीट मालो ओल लावे बैक भी हो जाए ना तब भी जो काड़ी के अंदर में नीरूम बचेगा वालब यू है अराम से बैठ सकता है बैठ के जा सकता है कोई दिक्कत नहीं है और जो कुशनिंग वगरा मिलते हैं इसकी सेकंड रोग सीट की बहुत जाद सा कम यहां पर कर दिया थोड़ा कमेंट करके मेरे को बता ना पावर विंडू यहां पर मिल जाते हैं यहां पर हार्ड में ही दी हुए है यहां पर सोफ्ट टच में नहीं मिलती है देखो पूरी ओल्ड अवे बैक है उसको चैफूट के लिए पैर बिल्कुल टाइट हो गय है इस गाड़ी का इंटीरियर्स देखने में कुशनिंग मों कहा रहा है जो है इस गाड़ी की बहुत अच्छी सी आप लोग को मिल जाती है और बिल्ट का तो पता यह बाई एक नंबर की जो है इस गाड़ी के अंदर में इंजन लागा हुए 1.2 लिटर का है यह आपकी 118 सब्सक्राइब करना बाई झालएप मों में आपकी 118 लू जाम बाई जह रहा है इस गालएप bullish दया है जब में लूएब जांजन ड festival से खया है विर अपकी जह ठा बाई इस द Whenever Ihr tamamen centres